Hello guys welcome back to the shubham vlogs. तो आज की वीडियो का टाइटल और थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे। आज की वीडियो कोई ज़्यादा नॉलेज नहीं बताने वाला। आज की वीडियो में मैं थोड़ा बताने वाला हूँ कि यार आज की, आज रात में भाई शायद ही गाड़ी, अभी मैं बैठा हूँ गाड़ी में तो शायद ही आज मेरे पास EECO होती, क्योंकि यार रात में ना चोर घुस गए थे इस गाड़ी में, क्योंकि आपको पता है जहाँ मैं खड़ी करता हूँ वो चौड़े रोड पे होती है और कम से कम तीन चार के बीच में भाई गाड़ी में ना चोरी करने की कोशिश करी है गाड़ी को। जैसे दो दो तो टायर इसके जो कि इस तरफ़ के जो टायर है ना, इस तरफ़ के कंडक्टर साइड के, भाई पीछे वाला टायर है बिल्कुल खोल लिया था। और खोलने के बाद जब मैं सुबह इसको, आज काम था, काम के वजह से ही मैं गाड़ी को लेके गया सुबह सुबह, तो सुबह ले जाते हुए भाई इतनी तेज़ गाड़ी में से आवाज़ आ रही एक्सल की तरफ कि पता नहीं किस तरीके की आवाज़ थी वो तो मैं तुम्हें बता नहीं सकता, लेकिन ऐसे एक तरीके से ऐसे मान लो जो एक्सल जब टूटने वाला होता ना तब ऐसी आवाज़ आती है इतनी, जैसे हवा बवंडर टाइप का होता है। वो कम से कम तीस चालीस के स्पीड में चला रहा था, ज़्यादा स्पीड में भी नहीं, और इतने में ही भाई इतनी तेज़ आवाज़ आ रही थी। फिर मैंने रुक के फिर मैंने देखा, और देखा तो भाई चारों नट बिल्कुल ढीले पड़े, बिल्कुल ढीले, बिल्कुल फ्री। भाई कसम से मैं यार बाल बाल बचाऊं, अगर ये मान लो अगर थोड़ी सी स्पीड बढ़ाता मैं या फिर उससे ज़्यादा चलाता तो भाई हो सकता था कि भाई गाड़ी पलटने का चांस, और जो गाड़ी में गाड़ी में तो गाड़ी को तो नुकसान होता ही, साथ ही साथ भाई मुझे भी नुकसान ही होता, ठीक है। लेकिन भाई भगवान ने पता नहीं क्या सोच के गाड़ी भाई रुकवा दी, ठीक है। और गाड़ी जैसी मैंने रोकी वैसी चेक करा टायर, तो भाई टायर जैसी चेक करा भाई उसमें पता चला कि नट सारे फ्री है, सारे खुले पड़े हैं, ठीक है। और रात में भी मैंने देखा कि भाई ये लॉक है ना, इसका लॉक इस तरफ वाला, ठीक है, इस तरफ वाला टूट रखा है, जैसे मैं अभी दिखाऊं आपको, ये देखो ये वाला भाई इस तरफ का जो डोर है ना उसमें चाबी लगी थी, जो कि दूसरी मास्टर की होती है वो चाबी लगा रखी थी। और भाई चाबी लगाने के बाद फिर अंदर एंटर करें और ये खुला ही मिला है सुबह, ठीक है। लेकिन मैंने इतना गौर नहीं करा, मुझे लगा कि शायद मेरी गलती की वजह से ही ऐसा हुआ है कि भाई खुली रह गई वो गाड़ी, लेकिन भाई ऐसा नहीं था। रात में ही बारह बजे बारह बजे मैं आया हूँ और बारह बजे के बाद मैंने लॉक कर दिया अच्छी तरीके से गाड़ी, और तब उससे पहले भी मैंने जब गाड़ी चलाई थी तब ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आई थी। एक अच्छी सीख ज़रूर मिली है मुझे कि भाई अगर आप अपनी गाड़ी में आते हो ना तो आने से पहले भाई चारों टायर ज़रूर चेक करें, ठीक है, कि गाड़ी में कोई मतलब कोई घुसा तो नहीं चोर वगैरह, क्योंकि भाई इन गाड़ियों का इतना कुछ खास है नहीं, ठीक है, लॉकिंग वगैरह सिस्टम इतना कुछ खास नहीं है, ठीक है, जो मर्जी घुस जाता है और चोरी भी बहुत जल्दी होती है EECO की गाड़ी, EECO गाड़ियों में, ठीक है। तो भाई जब भी सुबह आओ तो अपनी गाड़ी में चेक कर लिया ठीक है, अब मैं भी आज से यही करूँगा कि भाई सुबह सुबह जब भी अपनी गाड़ी में जाना होगा तब मैं ज़रूर चेक करूँगा। तो भाई ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपको इसीलिए बताने की कोशिश करी है कि आप भी अगर मेरी तरह भाई गलती करो तो वो चीज़ मत करना, क्योंकि आज हाल ही हाल में मैं जल्दी जल्दी में निकल गया गाड़ी लेके, और ऐसे में ही अब देखो अगर हादसा होता तो भाई कितना बुरा होता, कितना ख़तरनाक होता। ठीक है, बस यही बताने वाला था। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले ऐसी और वीडियोस के लिए। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक टिल then bye bye.